आज हमने करा तराखंड की बड़ी खबरे सबसे पहले बात कर लेता है कुरोणा अपडेट को लेकिए तो भारत में कुरोणा मरजों की संख्या एकासी लाग उनासी हजार दोसो पचास हो गया वहीं पिछले चौबिस घंटे में 48,268 नए मामले सामने आए जबकि पिछले चौबिस घंटे में 551 लोग की मौत हुई है इस परकार से मौत अकुलाकरा एक लाग बाइस जान निन्यान पे पहुँच गया है उत्राखंड में एक सब्ताबाद करोना से दस से जादा मौत होई है तो पिछले 24 घंटे में 12 करोना मरेजों की मौत होगे जबकि 413 नए मामले सामने आये तो उत्राखंड की हेल्थ बिल्टिन के अंसाथ 12 जिले में सबसे अधिक 96 करोना मरेज मिले होई रुद प्रियाग में 55 पोड़ी में 52 टीरी में 45 हरदवार में 33 नहें ताल में 32 चमोली में 29 उत्रकासी में 20 उत्मसी नगर में 17 पाकेसवर में 11 अलमोडा में 9 पिछोड़ागर में 3 चंपावत में 1 करोना का मामला सामने आया वहीं परदेश में 12 करोना मरेजों की मौत ह केस में 5 दून मेटिकल कॉलेज में 3 महंत इंड्रेस होस्पिटल में एक सहना स्पताल में एक सुसिलातिवारी मेटिकल कॉलेज हल्दवानी में 2 मरीजों का इलाज की दौन दम तोड़ दिया वहीं मरने वालों की संख्या बढ़ करके 1023 हो गई है तो इस प्रकास्व प्रका एक हजार आठ सु काउन बागेसवर में 933 चमोली में 1800 चमपावत में 1149 दैरादु में 17250 हरदवार में 10900 ठामबे नैंताल में 7329 पौड़ी गडवाल में 2970 पिथोड़ागर में 1470 रूद प्रियाग में 1200 89 वहीं टीरी गडवाल में 3107 उदमसी नगर में 9482 उतरकासी में 2720 तो टो टोल मामले 2338 हो गए हैं पडेशी की कबूल नामें से पुलवामा पर भ들डी राज़नीती करने वालों के चहरे बे नकाब तो प्रियम देश दुखी था तब कुछ लोग दुख में सामिल नहीं थे वे पूलवामा हमले में भी श्warud खोज रहे थे करवा चौध पर करोना का असर नहीं 25% तक जादा कारुबार की उमीद तो करवा चौध परव को लेकर बजारों में चहल पर सुरू हो गई है चार नॉम्मर को मनाई जाने वाले इस परव पर करोना का खास असर दिखाई नहीं दे रहा है एतिहात संग खोले कोची सेंटर तेहवारों में बरते सकती तो परदे सरकार ने एतिहातन के साथ परदेश के कंटेनमेंट जोन से बाहर कोचिंग इंस्टूट खोलने को अनुमति दे दिया है साथ ही उस्वों और भीड़ भड़ वाले जोकों में मास्क पहनने और सोचल डिस्टेंसिंग को लेकर सकती बरतने की आदेश भी दिया है मुके सचीव ने परदेश में कंटेनमेंट जोन से बाहर कोचिंग इंस्टूट खोलने को अनुमति दी एक अक्टूबर को अनलॉक फाइप की जो एसोपी जारी हुई थी उसमें कहा गया था कि जिलादिकारी 15 अक्टूबर से कोचिंग इस्टूट खोलने पर निर्ने लेंगे अब मुक्य सचीव ने इस आदेश पे इसफ़ेश्ट कर दिया है कि केंद्रिय ग्रिय मंत्राले और स्वास्त मंत्राले के आदेशों के तहट जारी की गई एसोपी का पालन करते हुए कोचिंग इस्टूट खोले जाएं तेवारों वा भीड़ बढ़ वाले आजोकों में मास्क पहनने और हातों को बार बार साबून से दोने और समाजिक दूरी के नियम का सकती से पालन करवाने की जिम्यदारी भी अजीला दिकारियों की होगी उत्राखंड में भी सी प्लें सेवा सुरू होगी तो सी प्लें जैसी सेवा जल्द ही उत्राखंड में भी मिल सकती है पंथनगर एरपोर्ट के डारेक्टर S.K.C. ने पताया कि सी प्लें सेवा के लिए टीरी को चीनित किया गया है गुलर भोजडेम और नैनी जील भी इसके लिए उप्यूक्त है हाई कोट के एहम फैसले तो एक सप्ता के भीतर करे किसानों का भुकतान तो हाई कोट ने राजी सरकार को निरिश दिया कि रवी और खरीब के फसले खरीदने के बाद 48 घंटों से लेकर एक हफ्ते के भीतर किसानों का भुकतान क्या जाए डॉक्टर नर्सों और अन्य स्टाब की निक्ति करे सरकार तो हाई कोट ने कोविड अस्पताल और कोलेंटें सेंटरों को लेकर के अलग जनीत याचिका पर सुनवाई की वहाई सनक्षित वन भूमी में खनन पटे पर जवाब भी मांगा है पहले जैम्स बॉन्ड सौन कॉर्णरी का निधन तो ब्रिटीस एजेंट 007 जैम्स बॉन्ड का किर्दार निभाने वाले महान अभिनेता सौन कॉर्णरी का सनिवार को निधन हो गया जवरन धर्म परिवर्थन रोकने को लाएंगी कानूं तो शियम योगी अधीत नातने कागे परती सकती से का मागा और तक यू लिा देगी कि घोशना करेंगे सरकार ने राज स्थापना समारो की कारी योजना बना लिए मुख्यमंद्री आज शिच्छकों को देंगे डॉक्टर भक्त दर्शन पुरुषकार तो मुख्यमंद्री तिवेशिंग रावत आज शिच्छकों को डॉक्त भक्त दर्शन उच्छा गौरा पुरुषकार से पुरुषकृत करेंगे परदेश में 1200 से अधिक सिच्चकों को तैनाती मिली तो सायक अध्यापक LTE से लेक्टर के पद पर परमोशन पाने वाले 1200 से अधिक सिच्चकों को विभिन स्कूलों में तैनाती दी गई फूलों की घाटी सीदकाल को बंद तो फूलों की घाटी सनिवार को दोपार 12 बजे सीदकाल के लिए बंद कर दी गई इस बार वन विभाग को आपदा वर्स 2013-14 के बाद सबसे कम राजों से मिला करोना संकरमर के कारण इस बार प्रेटकों के लिए फूलों की घाटी एक अगस्त को खोली गई थी दो माह में 911 सेलानियों ने घाटी का दिदार किया फ्रांस के चर्च में पादरी को गोली मारी तो हाई अलट घोसित और हमले की चितावनी दी गई है कॉवीड टीकी का वादा अचार सहिता का उलंगन नहीं तो निर्वाचन आयोग ने कहा कि बिहार विधान सभा चुनाओ लड़ए भाच्पा की घोशना पत्र में क्रोना टीका मुप्ति देने क वादा आदर्स अचार सहिता का उलंगन नहीं है RTI कारेकरता साकेत गोखले की सिकायत पर जवाब देते हुए आयोग ने कहा कि इस मामले में कोई उलंगन नहीं हुआ है उत्पीडन से घिरे स्कूल के सिचक ने दी जान तो खबर है देरदों से जहापे राजपूर छेतर में चातरों के परण के आरोपों से गिरे बोध इसकूल के सिचक ने सनिवार साम आत्मत्य कर ली सुसाइड नोट में सिचक ने चातरों के मामले में गुरुजी के बदनाम होने की बात कहकर फांसे लगाने की बात लिखी थी देश में जल्द बर सकते हैं जरुआउओं की कीमत तो दवा निर्मान में इस्तमाल होने वाली A.P.I. की कीमतों में बरोतरी से अंटीबाइوटिक समेत कई दवाओं की कीमत बढ़ने का खतरा प्रता हो गया है कई दवा निर्माता कंपनियों ने दवाई की कीमर बढ़ाने के लिए नेशनल फार्माक्योटिकल प्राइसिंस ऑथरिटी को परस्थाओ भीजा है 18 परसद दवाओं का उत्पादन उत्रा खंड में तो उत्रा खंड में 300 के करीब दवा निर्मार यूनिट है देश की जरूरत की 18 परस दवाएं उत्रा खंड में बनती है सट्टे की रकम ना देने आपर मेकेनिकल की रोड मारकर हत्या तो प्रेमनगर पुलिस ने मेकेनिकल गंगर राम हत्या कांड का खुलासा कर दिया गंगराम की हत्या सट्टे में जीती सोला हजार की रकम नौ देने पर हुई थी पुलिस ने आरोपी को गिरपतार कर लिया है पुलिस ने आरोपी के पास मिर्दक का मुबाइल नगदी और घटना में परियुत लोही के रौट बरामत की है चार साल तक दुसकरम करने का आरोप लगा है पूलिस ने आरोपी की खिलाब दूसकरम समेथ अन्निया धराव में मुकदमा दर्ज कर लिया है कुछ दिन और रुलाएगी आलो प्याज की महंगाई तो नासिक में ब्यापारियों की हर्ताल का असर अब आलो प्याज की दाम पर परता दिख रहा है थोक में बढ़ोतरी होने के बाद अब बाजार में आलो प्याज की कीमतों में बढ़ोतरी हो रही है बेसिक सिच्छ coule सिचले पर सभरति की आसनेवार क 19 54 दिन में प्रवेशच कर गया मेरी नो भेड को भाये उत्रा खंड की आपो हुआ तो ऀस्टिलिया से आएट कर लाई गई मेरी नो भेड को उत्रा खंड की आपो ह स्पेक्टर तो पुलिस विभाग के 31 हेट कॉंस्टिपलों की पद्रूति दी गई है गलत कटान पर जहर गटका तो खबर एल मोड़ा से जहां पर बेकिया छाना ब्लॉक में निर्माना धिन मोटर मार्ग का सर्वे के तहत कटान नहीं होने से खपा पूर परदान ने जहर खा लाई है पर चास सुभा 11 से एक बजे तक आउजित की जाएगी अल्मोडा कालीधार में ट्रक दुर्खटना गरस्त एक की मौत तो अल्मोडा पिथवडगड हाईवे में कालीधार के पास सनिवार सुभा एक ट्रक दुर्खटना गरस्त हो गया जिसमें सवार एक व्यक्ति की मौत होगी जबकि दूसरा गंबी रूप से घायल हो गया समगर सिच्छा वियान में 400 पदों पर भरती होगी तो समगर सिच्छा वियान में करीब 400 विभीन पदों पर रोजगार का रास्ता खुलने जा रहा है समगर सिच्छा वियान का गठन किया इसमें 969 पद मंजूर किये गए इसमें पर ज्यादा तर पद परती न्युक्ति के हैं जबकि करीब 800 विभीन पदों पर आउट्सोर्स से न्युक्तियां होनी है इनमें अकाउंटेंट्स कम सपोर्टिंग स्टाप के ही 362 पद हैं जबकि रिसोर्स परसंड राटर इंट्री ओपरेटर और अभियनता के भी कई पद इस वक्त खाली हैं माफिया के खिलाप लड़ाई में सब एक जूठ हो तो मुख्यवन त्रिवें सिंग रावत ने कड़े तिवर दिखाते हुए कहा कि वह उत्राखंड को माफिया तंत्र से मुक्त कराने के लिए आखरी सांस तक संकल बद रहेंगे उन्होंने माफिया के खिलाप लड़ाई में उत्राखंडवाशियों से एक जूठ होने का आवन किया है तो सनिवार को राष्टे एक तदिवस के अवसर पर पुलिस लाइन में प्रेड हुई तोता घाटी में बदिनात हाईवे छातिगरस आवाज आई ठपो गई है तो देव प्रियाग के तोता घाटी में ब्राश्टिंग से आई चटानी मलवे सेद राजमक दो भागों में बढ़ गया एनेश टीम की और से यहाँ पर दोनों और मसीने लगा कर दरारों को भरने का काम सुरू कर दिया है पर सासन वा पुलिस ने हाईवे बंद होने की इस्तिति हमें स्री नगर से रिची केस की और जाने वाले वहानों को चमबा हुआ हिंडो खाल से होकर भीजा वहें खबर एक ओरदवार से पेड़ से टगाया कर बाइक सवार की मौत तो सने काला गड़ मार्क पर एक बाइक के अन्यंदी थोकर के सड़क किनारे पेड़ से टगराने से बाइक सवार युवक की मौत हो गई वहें कर प्रयाक से खबाले जांपे गदेरे में गिरी 108 चालक से दो खायल हो गए तो सनिवार सुबा करीब 6 बजे नैंताल हाइवे पर सुबास नगर के पास एक 108 अमुलेंस गदेरे में गिर गई बदिना धाम में गाडियों में रात बिता रहे तिर्थ यात्रि तो कपाट बंध होने से ठीक पहले सरधालों के संख्या बढ़ने से बदिनात में इंतिजाम कम पड़ गये हैं करोना के कान धाम में सिमित संक्या में होटल धरमसाला हैं और गेस्ट हाउस खुले हैं इसलिए सभी यात्रियों के रुकने की वस्ता नहीं हो पा रही है सुक्रवार की रात तो कई सधालों को कड़ाके की सर्दी में अपने वाहनों में राद वितानी पड़ी सोचल मेडिया पर मैसेज भीजने के आरोप में किस तो विवाहित महिला को सोचल मेडिया के माद्यम से मैसेज भीजने हुआ अवान्शित उपहार भीजने के आरोप में कोतवाली पुलिस ने एक युवा को गिरपतार किया उगत संबन में महिला के पती ने कोतवाली में सिका दिन ठप रही जिसे यात्रियों को हल्दवानी वा दूसरे सेरों को जाने के लिए परसानी का सामना करना पड़ा चमपावा से पिथोड़ागर पहुंचने को नापनी होगी 103 किलोमीटर की दूरी तो ओल वेदर रोड के निर्मार की चलते राश्टर आजमार में अगले 12 दिन तक आवजाई ठप रखने करने ने लिया इस वज़े से चमपावत जीले के लोगों को पिथोड़ागर पहुंचने के लिए 103 किलोमीटर की अतरिक्त दूरी तै करनी होगी राजनीती हमें कोई किसी का इस्थाई दोस्तिया दुस्मन नहीं तो पर जनम दिन पर नारग जगाते हुए सियासित आपमान भढ़ा गए हरक सिंग तो भवन वस्ता निर्मार करमकर कलियार बोल्ड के पुनरगठन से नाराज हरक सिंग ने अपने जनम दिन पर चुपी तोड़ी लेकिन साथ में सियासित आपमान भी भढ़ा गए पिछले कुछ दिनों से हरक सिंग की बोल्ड तक लें लेकिन खुलकर भी विश कुछ नहीं बोल रहे हैं सुकरवार को हरक सिंग ने कहा कि बोल्ड की सची उद्यब्यंती रावत को सियम मंत्री राजय मंत्री या बोल्ड की अधक्ष भी नहीं हटा सकते सनीवार कोहरक ने एक कदम आगे बढ़ा दिया सिचक भर्ती की मांग को लेकर की विरुजगारों का धर्म जारी है वहीं उकरांत ने सिचक भर्ती में लगाया फर्जी वाड़े का रोप लगाया केंदरी परवकता सुनील ध्यानी वगरांदेता सीव परसाद सेमवाल ने पर्मान पत्र है हरदवार में वायू परदूसरन की निग्राने को खुलेगा स्टेशन तो महाकुंब में वानों का दबाव बढ़ने से वायू परदूसरन और बढ़ने की आसंका है बात करते देरादुन की खबरों की तो उत्राखंड में कल से स्कूल खोलने के तयारियां पूरी तो परदेश में कल से दस्वी और बार्वी के छातनों के लिए स्कूल खोलेंगे इसकूल खोलने को लेकर के से विभाग की और से सभी तयारियां पूरी कर लिया हाला कि राज़दानी में नीजी स्कूलों को लेकर के आज समझ दिस बरक्रार है स्कूल संचाल को करेना है कि अव्यावक बच्चों को स्कूल भीजने के लिए तैयार नहीं है ऐसे में बहुत कम स्कूल खुलने की संभावना है चैसे रात नौ बजे तक कौनवाई सेवा तो दैरादुन रोट पर सुकरवार को हातियों का जुन्ट आने के बाद वन विभाग ने वानों के लिए कौनवाई विवस्ता शुरू कर दिया है दैरादुन रोट पर वन विभाग की चेक पोस्ट से वीरपूर बढ़कोट तक या विवस्ता साम 6 बजे से रात 9 बज़े तक लागू रहेगी असकी स्कूल खूलेंगे भारे जाएंगे परच्चा फॉर्म तो उत्राखन मादेमिक सिचक संग के प्रांते अध्रक्ष डॉक्तर अनिल सर्मा के मताबिक परदेश में करोना काल की चलते बोल्ड की बच्चों की परच्चा फॉर्म नहीं भर पाए थे दो नौम्बर से स् पार एक चात्र की मौत हो गई बाइक सवारों को सुक्रवार रात एक तीज रतरकार में टकर मारी थी फरजी डिगरी धारकों ने मारा परसिचित बिरुजगारों का हक तो तराखन करांदी दल ने बाहर जाजियों के फरजी डिगरी धारकों पर परदेश में परसिचित बिरुजगारों के हक का डाका डालने का आरोप लगाया दल का आरोप है कि साट गांट के दम पर फटजी दिग्री धारक सिचक बन बैठे हैं जबकि परसिचित बिरुजगार नियुक्ति की मांग को लेकर की निदे साले पर दिन राध धरना परसंद कर रहे हैं बिवादों से घिरे स्कूल का सिचक फंदे पर लटका तो तीन दिन से चुटी के लिए बच्चों की पिटाई के मामले में चर्चाओं में है स्कूल सिचक ने अंग्रेजी में लिखे सुसाइड नोट और वाइस रिकॉर्डिंग में वज़ा बताई है वहीं खबार है एक माह और चलेगा उप्रेशन सत्य तो उप्रेशन सत्य की अवधी को अब एक माह और बढ़ाए गया है अब तक इस उप्रेशन के तहत 112 नसा तसकरों को गिरफ्तार किया गया है वहीं खबार है दैराद उसे जहाँ पर साधी के जहांसा देकर महिला से दुसकरम जोलरी भी हड़पी गई है तो एक तलाक सुड़ा महिला से साधी के धासा दे करके व्यक्ति ने दुसकरम किया और लाखों रूपे के जेवर वा समान भी हड़प लिया पीडित महिला की सिकायत पर पटे लगर पुलिस ने रूपी के खिलाब मुकदमा दर्ज कर लिया है कंपनी का लैट टॉप लेकर भ सब्सक्राइब लाख लिए अनतीमतिन ऑविदन करनने की जो आनतीमति ना दर्लाव operator कर 준 के लिए अलग अलग पदोबर भरती है इसके लिए online आविदन करने की जो अंतिमती थी है वो 14 नौवंबर तर रखी गई है करमचारी चरे नायोग SSC में वेकैंसी निकली हुई तो बारवी पास सीवा जल्दी करें आविदन तो इसके लिए online आविदन SSC.NIC पर जाकर कर सकते हैं इसके अंतिमती थी 4 नौवंबर रखी गई है प्रकिर्ती अध्यात्म ग्यान की त्रिवेनी है फॉरेस्ट पार्क तो घंटागर से करीब 13 किलोमेटर दूर जंगलों के बीच एक ऐसा पार्क है जिसमें एक बार घुमने वाला ना केवल इसे महसूस करता है बलकि यहां के एक एक हिस्से को अपने दिल में बसा लेता है सर भी नजर आने लगा है रिशी केस में उम्रा सेलानियों का सेलाब तो तीरतनगरी में सासी खेलों के सौकीन ने गंगा में रॉपिंग का जम करलुप उठाया विक्टर बनर जी को फिल्म फेस्टिवल में मिला आवार्ट तो अविनिता विक्टर बनर जी को ऑंटोरियो फिल्म फेस्टिवल कनाडा में बेस्ट प्रोटिंग एक्टर के लिए समाय चक्या गया कुछ दिन पहले इंडिया इंटर्नेशनल फिल्म फेस्टिवल वोस्टन में भी उन्हें बेस्ट एक्टर का वाड मिला था आधा वाउजल वाद्विवाद में रहे विजेता तो पुल कोडियाला के पास बदिनात हाइवे का पंदरा मीटर हिस्सा कटा तो रोड कटिंग के दुरान तूटकर गिरच टन का बड़ा हिस्सा सलक के नीचे दिवा ढह गई है चीनुक ने धाम पहुंचाई 24 टन मसीने तो चीनुक हेलिकॉप्टर चार दिन में 24 टन भारी मसीनों के प बदिना धाम में जमने लगा पाला तो बदिना धाम में पिछले कुछ दिनों से ठंड बढ़ गई है रात के समय में यहां का तापां सोने से नीचे पहुंच रहा है जिसे धाम के नजदी की कई जगह पर पाला जमने लगा है हांस अस्पताल के 16 करमचारी पॉश्टी मिले गुलदार पर नजर रखने को गाउं में लगाया ट्रेम्प कैमरा तो कोड़वार नैनी डाम से खबा रही है वहाई गुलदार ने एक और व्यक्ति पर हमला किया है तो कोड़वार से खबा रहे जहां पर धुमा कोट में एक दुकान सुरेन सिंग बिष्ट को गुलदार ने हमला कर घायल कर दिया उतर का से खबर है जहां पर हिम वीरों ने बुझाई जंगल की आग तो देश की सरदों की स्वक्षा में तैनात आट डिवीपी की जवान जंगल की आग बुझाने में जुटे हैं बदिनाथ में अब तक पहुंचे एक लाक यात्री तो हैं जिला जज आवास तक पहुंचा हाथी तोड़ फोड की गई है तो हर्दवार से खबर है जहां पर ववन विभाग और राजजी पार्क में कर्मचारियों ने हाथी को जंगल की तरफ खदेड़ा हर्दवार के चार सिचक वे पुरुसक्रित लॉकड़ान आउधी में ऑ साधी रोकने की मांग किये जिसमें बताया कि पांच साल से उसके पुत्र का एक यूती से प्रेंपरसंग चल रहा था दोनों एक दूसरे से साधी के लिए तयार भी थे लेकिन यूती के परजन साधी के पक्ष में नहीं थे जिस पर दोनों ने त्री देव सनातन धर परचा चाहते हैं लेकिन करना चाहते हैं महिला ने सस्पी से गुहार लगाते हुए पूरे मामले की जांच के साथ यूती की साधी रुखवाने की मांग किया है हुए खबर है गंग नहर पर एक महिने में ही बनाए 130 मीटर लंबा पूल तो हर्दवार में 2021 में महा कुम्ब को देखते हुए हाईवे चोरिकन और कुम्ब के कारे बहते तेजी से चल रहे हैं निर्मार कारियों का रफ्तार का अंदाजा इस बात से लगाए दा सकता है कि राश्टर राजमार्ग प्रादिकरन ने करीव एक महिने के भीतर गंग नहर के उपर 130 मीटर लंबा पूल बना कर तैयार कर दिया है हुए हर्दवार जिले में भी कल से खुलेंगे स्कूल धूम धाम से मनाया गया वालमी की जनमों सव तो हवन पूजन का हुआ साहिजन करोना के खात्मे के प्रात्मा की गई राजे सीमा पर चलेगा सगन चेकिंग अव्यान तो तैवारे सीजन में मिलावटी सामान की बिक्री पर रोक लगाने के लिए साधिस वक्षा विभाग ने कमर कसली है बात करते नैंतल हादवाने की खबरों की तो सरकारी विद्याले कल से खुलेंगे नीजी पर आसमंजस बना हुआ है तो सिच्छा विभाग ने बनाई विभागी आधिकारियों की टीमें रखेंगी निगा उचाई वाले इलाकों में गिर सकती है बरफ तो छेतर में दिन भर धूप खिली रही लेकिन सुबा और साम ठंड में जापा होने लगा सनिवार कौधितम तापमान 30.06 डिगरी से साथ जबकि निउनतम 12.06 रहा मुक्तिस्वर का दिन का तापमान 1 डिगरी बढ़कर 19.01 रहा और निउनतम 10.05 रहा मौसम विवाग के अनुसार अगले 24 गंटे में उतरकासी चमोली बागेसवर और पिथोड़ागर के उचाही वाले इलाकों में हलकी बारिस और बरबारी होने की संभावना है इसक्रव टाइफस की जाच बंद हो गई है तो कुमाओ के सबसे बड़े डॉक्टर सुसिला तिवारी हस्पताल में इसक्रव टाइफस की जाच बंद हो गई ऐसे में मरीजियों को नीजी लैब में महंगे दामों पर जाच कराना पढ़ रहा है वहीं खबर रही है राम नगर से जहां पर फरार वहान चालाक हाथे चड़ा है तो दूर व्यासाई इसे तीन लाख रुपे लेकर फरार वहान चालाक पुलिस के हाथे चड़ गया बेटे को रेता चुराते पकड़ा तो पिता ने वर्दी फाड़ी तो गस्त के दोरान दो वन करमियों ने सनिवार रात एक युवक को स्कूटर से रेता चुराते हुए पकड़ा युवक की पिता ने मोके पर पहुंचकर वन करमियों के साथ अबधरता की और युवक को जवरन चुड़ा कर ले गए मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है वह एक ख़़र है राम नगर नेंताल से जहांप एकी सोरी से दुसकरम हुआ है तो मालधन छेतर निवासी एकी सोरी को बहला पुछला कर भगा ले जाने और दुसकरम करने के मामले में पुलिस ने आरोपी युवक पर पॉक्सो समेथ विविन धाराओं में केजदत कर लिय है एससाई जैपाल सिंग चुवा ने बताया कि मालधन निवासी महिला ने बताया कि 27 सक्टूबर को ग्राम कुंडा जिला उदमसी नगर निवासी वसीम उसकी बेटी को घर से बहला फुसला कर ले गया और उसके साथ दुसकरम क्या पुलिस ने तहरीर पर वसीम के खिलाप पॉक्सो समेत विबिन धराओं में मुकदमा दर्ज कर कासीपूर से गिरफतार कर लिया है वहें खबर हल्दवाने से जहां पे दिया अस्वासन अगले सप्ता लगेगा सनी बजार खबर है ने ताल से जहां पे खाई में गिरी कार पेड़ पर अठकी तो मली ताल इस्थित हंस निवास छित में सनिवार साम पॉल्टेकनी के उड़ जा रही कार सड़क से गिर कर पहाड़ी के एक पेड़ पर टक गई हासे में कार सवार दोनों लोग घाल हो गए है कि वह खबर ही है हलदवाने से जहां पे करवा चौत के लिए सज गए बजार तो ब्यूटी पालर में विसेस आफर है बात करते कुमाओ की खबरों की तो जिला अस्पताल से फरार हुआ विचारा दिन बंदी तो जिला अस्पताल को से कॉविड नाइटिन के उपचार के लिए भरती एक विचारा दिन बंदी फरार हो गया साथ को चंपावत आ सकते हैं मुख्यमंति तो मुख्यमंति तिवेंसी रावत साथ नवंबर को चंपावत जिले का दौरा कर सकते हैं कि एनेच चौड़ी करनकार तेज हो गया है तो पितोड़कर से खबाले जहां पर कारदाई संस्तानों ने बारा मासी सड़क पर बढ़ाई मसीन और मजदूर आधी जरूरी संसाधन टनकपूर से रेल सेवा बंद पर आरक्षन सुरू हो है तो करोना मामारे की चलते आठ मा बंद रेल सेवा का टनकपूर से संचालन कंप शुरू होगा या अभी तक तैय नहीं है लेकिन रेलवे ने टनकपूर रेलवे स्टेशन से आरक्षन के सुईड़ा खोल दी है बोजन विवस्ता बंद आबडा पेड़तों में गुस्ता तो पिठोड़ा कर से खबा रही है जहां पर बंगा पानी और बरंग के सरकारी भावनों में रह रहे आपड़ा परभाहितों के लिए परसासन की और से की जा रही भोजन की बंद कर दी गई है तरनकपूर से खबरे जहां पर राष्टे एकदा को तीस धावकों ने लगाई दो तो तरनकपूर में भार रदन लोग पूरुस सरदार बल्ला भाई पर टेल की जैनती पर रीले रेस का इजन क्या गया जवार नवदे विद्याले की परवेश्ट परिच्छा साथ को है तो जवार नवदे विद्याले की अख्छा 6 की परवेश्ट परिच्छा साथ नॉवंबर को होगी पूर्णगरी मौसा के अंतिम दिन निकली डोला रथ यातरा तो खबरे चंपावत से साथ्गी से मनाई गई महरसी बालमी की जैनद तो जमपाउ से खवर आई है इस बार नहीं होगा मुवानी मौसा तो थल से ख़वाज जाप मौनी मौसा समिती की वार्षिक आम बेठा कोई इसमें करोणा मामारी की चलते इस बार मौनी मौसा का ज़न नहीं किया जाएगा बात करते हैं उदमसी नगर की ख़वरों की तो सियासी रंजी से हुई थी पारसद धामी की हत्या एक सूटर गिरफतार किया गया है तो पुलिस ने भाजपा समर्थित पारसद प्रकास धामी हत्या कांड का 19 दिन बाद खुलासा कर दिया पुलिस के अंसार राजनेतिक भुष्य और वर्चस्व संकट की चलते हिष्टी सीटर रहे पूर्व सबासद ने अपने भाई के साथ मिलकर 4 लाख रुपे सुपारी देकर अंतराजी सूटरों से पारसद की हत्या कर आई थी एक सूटर को गिरफतार कर लिया है मुख्या साजिस करता समेथ 6 बदमास सभी फरार है पुलिस कर्मियों पर फाइरिंग करने वाले दोपी दबोचे गए एक फरार है तो गदर पुट से कपर जहांपे पुलिस कर्मियों पर गस्त के दोरान फाइरिंग करने वग के मामले म में पुलिस ने दो नामजद आरोपियों को ग्रफतार कर लिया है हुआ है हुआ खबार यह नानक बता से जहां पर इसमेक तसकरी करते की सोर को पकड़ा गया है परनीतर की दुकान गोदाम में धतकी आग तो रुदरपूर से खबरे जाम के दमकल लगी गया दमकल विहाग की गाड़ी ने आदे घंटे की मसकत के बाद आग पर कावू पाया लाखों का नुकसान हुआ है टायर फटने से पल्टी पिकप बाइक से टगराई पिता और पुतर की मौत हो गई तो बाजपूर से कबरे जहां पर राजज सीमा पर यूपी छेतर रामपूर रोड पर टायर फटने से सबजी से भरी पिकप आनितित्व करके एक बाइक सवार से टगराते हुए सड़क कि को पीटा तो जिला नियाई गेट के सामने सड़क पर खड़ी एक यूटी पर अभद टिपरी करना बाइक सवार एक मंचली को महगा पड़ गया यूटी के भाईयों ने कार से पीछा कर बाइक सवार को सीमो कर लेके पास पकड़ लिया और जंब का धुनाई की बोर जलासे में फिर आई बाहर तो करोना काल में गुलजार बोर जलासे में ठप पड़ी परिटन गतिवीदिया पट्री पर लोट गई हैं होप ओटल में 1800 बच्चों और भुदुर्गों का कर दिया पंजी करन से 10% लोगों को ही सोरोजगार और नोकरी मिली है झाल प्जय कर दो झाल में प्रब़ीदिया प्रक झाल पुदुर्गों का कर दो खो झाल मेंगे यकशों धुदुर्वधार लोगों